जो भी RRB ALP का फॉर्म फिलअप कर रहा है इस बार, फॉर्म फिलअप करने से पहले ना जोन के बारे में अच्छे से पता कर लीजिएगा, जो कि रेलवे का सबसे खराब सिस्टम है। और इतना तो कैंपेन चल रहा है वैकेंसीज को लेकर, एज को लेकर, तो भैया कैलेंडर को लेकर, मैं बोलूंगा कम से कम ना एक कैंपेन ये भी होना चाहिए, ये मांग ये भी रखो सरकार के पास कि जो जोन वाला सिस्टम है ना रेलवे में, ये हट जाए। क्योंकि इसमें क्या होता है ना, ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं ना जो जिस गलती जोन चूज कर लेते हैं उसमें उसका नंबर 60 आ रहा है मानकर चलो, लेकिन उस जोन का कटऑफ चला गया आपका 65, वो बच्चा क्या हो गया, वो बच्चा हो गया आउट। लेकिन वो बच्चा अगर बाकी बहुत सारे जोन को देख रहा है तो वहां पर कटऑफ 50 गया है, 56 गया है, 57 गया है, यानी बाकी जोन में वो बच्चा अगर फॉर्म फिलअप करता तो वो नौकरी में होता रेलवे का। ऐसा एक नहीं लाखों केस है। तो जोन वाला जो सिस्टम है ना, ये रेलवे कम से कम हटा दे। जैसे एसएससी करवाती है, बैंक करवाता है, वैसे ही कम से कम रेलवे में होना चाहिए, ताकि एग्जाम जो है निष्पक्ष हो पाए, एकदम साफ सुथरा, ताकि हर बच्चा जो है वो एक तराजू में तोला जा सके। ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। अब जो एएलपी का फॉर्म फिलअप करेंगे बाबू, दो तीन चीज बोलेंगे आपको, पूरा कटऑफ तो दिखाएंगे और दिखाएंगे कौन सा जोन बहुत वाइटल है एएलपी के मामले में। मैं बोलूंगा ना, देखो आप रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, आप जरूर कोई ना कोई कैंडिडेट्स को जानते भी होंगे जो एएलपी की तैयारी कर रहा है। आप थोड़ा खोजबीन करो, देखो वैकेंसीज किस जोन में कितना है इस बार, कहां पर कंपटीशन ज्यादा हो सकता है। दिमाग लगाओ, आप इतने पढ़े लिखे हो, या किसी से पूछो। अगर मैं दिखाऊं आपको एएलपी के बारे में ना, अभी को 18 वाला मैकेनिकल कटऑफ दिखाऊं ना, तो आप देखोगे एक बार ध्यान से, जो अजमेर जोन है और इस बार नॉर्थ वेस्ट रीजन के लिए फॉर्म निकला है अजमेर में, दोनों जोन के लिए फॉर्म नहीं निकाला गया है। तो पहले तो ये कट ऑफ काट दो। इस बार का जो नॉर्थ वेस्ट रीजन के लिए फॉर्म निकाला गया है, यहां वैकेंसी है इस बार 228, और यहां पर जो कट ऑफ गया था पिछली बार मैकेनिकल का वो 53 था। अब 53 देखो कहां का है और कहां कहां का है, तो आप देखोगे ध्यान से तिरपन, तिरपन किसी जोन का है, 40, 42, 45, 40, 51 चेन्नई, चेन्नई का है, 47, 40, 43, 41, 44, 42, 40, 48, 47, 49 सिकंदराबाद, 40, 55 आपका त्रिवेंद्रमपुरम का है। त्रिवेंद्रमपुरम 2 है, इस बार यहां का तो फॉर्म निकला ही नहीं है, सिर्फ साउथ रीजन का निकला है। वो भी यहां पर फॉर्म कितना निकला है सब कैटेगरी मिलाकर तो 70 सीट टोटल है, एसटी, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, जनरल सब मिलाकर है। देख रहे हो दो जोन ऐसा है मैकेनिकल के क्षेत्र में जो बहुत वाइटल है बाबू। बिलासपुर में इस बार वैकेंसी सबसे ज्यादा है, लेकिन सब जोन मिलाकर अगर आप सभी को दिखाऊं एएलपी 18 वाला इलेक्ट्रिकल कटऑफ, यहां पर अजमेर तो है नहीं, कोलकाता 61 गया है। अजमेर देखो एक बार, जो अजमेर है बाबू 48 गया है, ठीक है, देख रहे हो 50, मतलब नेक टू नेक है। अगर आपको सीबीटी टू का रिजल्ट दिखाओ एक बार ना, सीबीटी टू वाला, तो आपको बहुत कुछ समझ में आएगा। सीबीटी टू का रिजल्ट देखो, रिवाइज रिजल्ट आने के बाद की बात कर रहा हूं मैं। यहां पर देखोगे अहमदाबाद तिरपन है, अजमेर बाबू कितना है एक बार ध्यान दो, अजमेर है भैया अड़सठ, उसके बाद इलाहाबाद उनसठ, संतावन, भोपाल छाछठ, चालीस, भुवनेश्वर चालीस, अच्छा अंठावन, साठ, चंडीगढ़ साठ, चेन्नई साठ। उसके बाद अगर नीचे जाओगे आप सभी अड़तालीस, सैतालीस, पैंतालीस, अंठावन, इक्यावन, संतावन, चालीस, इकसठ, उनहत्तर जो है बाबू वो आपका त्रिवेंद्रमपुरम का है। आप एक चीज समझ रहे हैं, आप देखोगे पूरा वैकेंसीज निकाल करना और पिछला कट ऑफ को कम तुलना करोगे तो देखोगे दो जोन बहुत वाइटल है, एक तो आपका अजमेर और एक है आपका त्रिवेंद्रमपुरम। आज दोपहर में वीडियो में कमेंट्स आया, मैं कमेंट्स देखा तो एक भाई बोला भैया जोन की वजह से अगले बार नहीं हो पाया था, अजमेर चूज कर लिया था। हम बोले फिर कटअप पूरा निकाले तो देखिए बाबू अजमेर और त्रिवेंद्रमपुरम में गजब का मतलब टक्कर है, मतलब कटऑफ के मामले में। और सबसे बड़ा जो रिजल्ट है बाबू, आप एनटीपीसी का भी रिजल्ट देखोगे हाल फिलहाल में, आपको जोन चूज करना बहुत जरूरी है, किस जोन से आप फिलअप कर रहे हो। अगर मैं सेफ जोन की बात करूं ना, सेफ जोन की, अब देखो इस वीडियो के बाद सभी वहीं पर मत भर देना, थोड़ा अपना भी दिमाग लगाना। मेरा अगर दिल जो बोलता है ना बाबू, सबसे जो सेफ जोन है वो है आपका भुवनेश्वर। अब एक बार आपको दिखाते हैं, बताते हैं भुवनेश्वर में वैकेंसीज है कितना इस बार। और गुवाहाटी, भुवनेश्वर में इस बार 280 सीट दिया गया है, जो कि अजमेर से भी ज्यादा है, मतलब सबसे ज्यादा भुवनेश्वर है और कंपटीशन भी कम है। उसके बाद देखा जाए आप सभी का गुवाहाटी में मात्र बासठ सीट है। अच्छा, अगर मैं तुलना करूं ना अगर कट ऑफ को लेकर, तो भुवनेश्वर गुवाहाटी कहीं ना कहीं सेफ जोन माना जाता है रेलवे के लिए। लेकिन मैं बार बार बोलूंगा, फॉर्म फिलअप करने से पहले बाबू हड़बड़ाना मत, हजार बार इसके बारे में पता कर लेना, क्योंकि रेलवे का जो सिस्टम है ना, ये काबिल बच्चों को भी कट ऑफ आने के बाद छाट देता है। वो छाटता अपने मन से नहीं है, गलत जोन चूज करने के वजह से वो बच्चा जो है वो आउट हो जाता है। तो आप एक बात तो इतना दिन से अगर तैयारी कर रहे होंगे या कोई भी तैयारी कर रहा रेलवे का, तो किसी से पूछोगे ना तो उनसे एक बार जोन का मामला पूछ लेना, वो जरूर बोलेगा कि बाबू जोन बहुत वाइटल रोल प्ले करता है। तो जोन के बारे में एक बार अच्छे से पता करिएगा किस जोन में कट ऑफ कितना कम जाता है। अगर मैं एक बार और देखूं ना, सबसे कम कट ऑफ कहां का गया है, तो आरआरबी पटना, अभी पटना में तो बाबू मुजफ्फरपुर 40 40, पटना भी सेफ नहीं है क्योंकि एनटीपीसी का रिजल्ट आने के बाद सीबीटी 2 वाला पटना भी हिला दिया था, याद है ना रिजल्ट 2 का, पटना भी cut off top level, Patna, Chandigarh, Secunderabad, ये सब जोन बहुत वाइटल है। 18 सीट यहां पर कम था, 45 जम्मू, जम्मू में कोई जाना भरे भरना ही नहीं चाहता है। उसके बाद देखोगे नीचे आओगे 40 गया भुवनेश्वर, इलाहाबाद 53। उसके बाद यहां देखेंगे हम लोग अगर यहां पर मैकेनिकल वाला तो सिकंदराबाद, सिलीगुड़ी तो कोई भरी कोई चाहता ही नहीं इधर जाने का। मुजफ्फरपुर 41, जम्मू कश्मीर 40, गुवाहाटी 40, बोले ना, भुवनेश्वर 40, बोले ना, ये सब जोन थोड़ा ठीक ठाक है, भरने लायक जोन है। भुवनेश्वर हो गया, जम्मू में कोई जाना नहीं चाहता है, सिलीगुड़ी कोई जाना नहीं चाहता है। सभी चाहते हैं कि भैया ऐसा जगह जॉब हो जो घर के बगल में हो, और जो मारपीट है वो पटना और बिहार और उत्तर प्रदेश में ही है। सब जान, जानता है ईस्टर्न रेलवे, ईस्टर्न रेलवे भैया कहीं पर भी मिल जाए। कोलकाता जोन, पटना जोन, बिलासपुर भी बहुत वाइटल है। तो एक बार जोन के बारे में ना कम से कम बाबू एक बार रिक्वेस्ट करूंगा, थोड़ा सा पता करिएगा किस जोन का कट ऑफ कितना जाता है। जो भी आपके भाई बहन एलपी में है, इतना तो तैयारी करते होंगे, सब थोड़ा बहुत आइडिया दे ही देगा, लेकिन दो जोन दिखा चुका हूं बहुत वाइटल है, कौन कौन सा, अजमेर और सिकंदराबाद। तो फॉर्म फिलअप करने से पहले एक बार जोन के बारे में अच्छे से केस स्टडी आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है।